इंडियन मार्केट एक ऐसा मार्केट है जहां पर कम्यूटर सेगमेंट की बाइक सबसे ज़्यादा पॉपुलर हैं। मतलब अगर हम लोग इन बाइक्स की सेल्स फिगर के बारे में बात करें तो आप लोगों को हमेशा ये टॉप पे ही देखने को मिलेगी। ऐसा इसलिए है क्योंकि हर बंदे की जो रिक्वायरमेंट है वो कहीं ना कहीं कम्यूटर सेगमेंट की ही रहती है मोस्टली। बट यहाँ पर काफ़ी बार ऐसी चीज़ें भी देखने को मिलती हैं कि कुछ लोग ऐसा है कि जो कम्यूटर सेगमेंट की बाइक्स को चला चला करके थक गए हैं, उनको थोड़ा और थोड़ी प्रीमियम लुक चाहिए, थोड़े और पैसे डाल करके वो थोड़े और ज़्यादा फीचर वाली बाइक को लेना पसंद करते हैं। तो यहाँ पर कुछ ऐसी बाइक्स हैं इस लिस्ट के अंदर जो कि आप लोगों को देखने को मिलती हैं। अब टाइटल लाइन और थंबनेल देख करके तो आप लोग समझ ही गए होंगे। अगर मैं बात करूँ आज 2023 में अगर आप एक नॉर्मल स्प्लेंडर भी खरीदने जाओगे ना तो वो आप लोगों को लगभग वो लगभग आप लोगों को नाइन्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ के आसपास में या एक लाख रुपये तक कॉस्ट कर देगी अगर आप एसेसरीज और बाकी सारी चीज़ें लगवा करके देखते हो तो। बट काफ़ी लोग ऐसे हैं जो कि सोचते हैं कि एक लाख रुपए जब लगा ही रहे हैं तो उसके अंदर थोड़े बहुत और पैसे डाल करके क्यों ना थोड़ी सी और प्रीमियम बाइक ले ले जिसमें फीचर्स थोड़े अच्छे मिल जाएँ, थोड़ा लुक ज़्यादा अच्छा मिल जाए। तो वहाँ पर एंट्री लेती हैं कुछ डेढ़ सौ सीसी की बाइक, कुछ एक सौ साठ सीसी की बाइक्स। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं दो ऐसी बाइक जो कि काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त कॉम्पिटिटर रही हैं और आज से नहीं पता नहीं कितने टाइम से। जी हाँ दोस्तों, टीवीएस की तरफ से आने वाली अपाचे सीरीज़ और बजाज की तरफ से आने वाली पल्सर सीरीज़ का आज से कोई मुकाबला नहीं है। मतलब कितने टाइम से चलता हुआ आ रहा है कि आप लोग सोच भी नहीं सकते। तो आज भी हम लोग करने वाले हैं एक कंपैरिजन वीडियो जो कि रहने वाला है Apache R T R one sixty four V versus Pulsar N S one sixty, जो कि आप लोगों के लिए अपडेटेड न्यू जनरेशन आ चुकी है। तो काफ़ी लोगों के सवाल भी हैं कि भाई कौन सी बाइक हम लोगों के लिए लेना ज़्यादा बेटर रहने वाली है, किस बाइक की तरफ हमें जाना चाहिए, वो सारी की सारी जो चीज़ें हैं वो मैं आज की वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ। और ये एक Full Comparison रहने वाला है, सारी की सारी चीज़ों के बारे में बात करूँगा, पावर, वेट, फ्यूल, माइलेज कितना, मतलब सारी की सारी चीज़ों के बारे में। सबसे पहले यहाँ पर स्टार्टिंग करते हैं प्राइस से। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ अपाचे फोर वी के बारे में तो यहाँ पर कुछ आप लोगों को एडिशंस देखने को मिल जाते हैं। लाइक अगर आपको सिंगल चैनल एबीएस वाला वेरिएंट चाहिए तो वो आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा। डुअल डिस्क वाला ये वेरिएंट मिल जाएगा। अगर आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के हिसाब से चाहिए तो वो भी मिल जाएगा। तो यहाँ पर मैं अगर टॉप ऑफ द लाइन यानी कि जो स्पेशल एडिशन आता है उसके कॉस्ट के बारे में बात करूँ तो one lakh fifty eight thousand जो कि ऑन रोड प्राइस पड़ेगा आपको दिल्ली में इस प्राइस में मिलता है। वहीं अगर मैं हाल ही में लॉन्च हुई एन एस वन सिक्सटी के बारे में बात करूँ जिसके अंदर आपको यू एस डी मिलता है, उसका जो कॉस्ट रहने वाला है वो one lakh fifty seven thousand rupees रहने वाला है। तो एक हज़ार रुपये का आप लोगों को जो डिफरेंस है वो देखने को मिलेगा। और एक हज़ार रुपये बचाने चाहिए या लगा देने चाहिए वो मैं आप लोगों को एंड में बताऊंगा। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ TVS Apache के इंजन के बारे में तो यहाँ पर आपको वन फिफ्टी नाइन सीसी का single cylinder oil cool engine मिलता है जो कि सेवनटीन पॉइंट थ्री बी एच पी का मैक्सिमम पावर और फोर्टीन पॉइंट सेवन न्यूटन मीटर तक का टॉर्क जो है वो जनरेट करता है। वहीं अगर मैं एन एस के बारे में बात करूँ तो यहाँ पर भी आप लोगों को जो है यहाँ पर आपको वन सिक्सटी सीसी का single cylinder oil cool engine देखने को मिलता है। और अगर मैं पावर के बारे में बात करूँ ना तो दोनों ही बाइक सिमिलर है। जी हाँ दोस्तों, एन एस भी जो है वो सेवनटीन पॉइंट थ्री बी एच पी का पावर प्रोड्यूस करती है और फोर्टीन पॉइंट सिक्स न्यूटन मीटर का टॉर्क। तो यहाँ पर एज सच पावर में आपको कहीं पे भी कुछ खास डिफरेंस नहीं देखने को मिलेगा। बस टी वी एस अपाचे में आपको 0.1 bhp जो है वो ज़्यादा मिल जाता है। तो, तो मुझको लगता नहीं है कि इतना बड़ा फिगर है जो कि आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा डिफरेंस जो है वो रियल लाइफ में डालेगा। नेक्स्ट चीज़ के बारे में यहाँ पर अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पर आपको दोनों ही बाइक्स में फाइव स्पीड का गियर बॉक्स देखने को मिलता है। और उसी के साथ साथ अगर मैं यहाँ पर फीचर्स के बारे में बात करूँ तो यहाँ पर डेफिनेटली आप लोगों को काफ़ी ऐसे फीचर्स हैं जो कि दोनों में से काफ़ी अलग मिलते हैं। यहाँ पर मैं बात करूँ TVS Apache के बारे में तो यहाँ पर आप लोगों को सबसे पहले मोड्स देखने को मिलते हैं। कुछ वेरिएंट्स ऐसे हैं जिसके अंदर आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी फीचर मिल जाएंगे, जिसके पैसे ऑफकोर्स आपको थोड़े बहुत कम देने पड़ेंगे। उसी के साथ साथ मैं यहाँ पर बात करूँ आपको एलईडी हेडलाइट्स देखने को मिलती है, डिजिटल मीटर मिलता है, एडजस्टमेंट आप लोगों को क्लच लीवर्स देखने को मिलते हैं, ब्रेक लीवर्स, और one of the best feature जो कि मुझे इस बाइक का लगता है वो लगता है जीटीटी मोड। मतलब अमेजिंग वर्क करता है। रियल लाइफ में मैंने दोनों ही बाइक्स को चला रखा है तो उसी बेस पे मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। NS160 जो नई वाली है वो तो नहीं चलाई, बट ओल्ड जनरेशन वाली जो है वो डेफिनेटली चला रखी है। वहीं अगर मैं एन एस के बारे में बात करूँ तो यहाँ पर आप लोगों को यूएसडी जैसे फीचर्स देखने को मिलते हैं और सबसे इंपॉर्टेंट डुअल चैनल एबीएस जो है वो आप लोगों को इस बाइक के अंदर मिलता है और गियर इंडिकेटर जैसे फीचर्स भी जो है वो कंपनी इस बाइक के अंदर ऑफर कर रही है। तो ये सारी की सारी चीज़ें जो हैं कहीं ना कहीं आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकती है। और अगर वहीं मैं बात करूँ फ्यूल टैंक के बारे में या फिर बाकी चीज़ों के बारे में तो सिमिलर है, दोनों ही बाइक्स में आपको ट्वेल्व लीटर का फ्यूल टैंक देखने को मिलता है। सस्पेंशन के बारे में यहाँ पर बात करी जाए तो आपको अपाचे में टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलते हैं, रियर में मोनोशॉक एब्जॉर्बर मिलता है, बट यहाँ पर जो विनर है वो एन एस टू हंड्रेड है बिकॉज उसके अंदर आपको यूएसडी सस्पेंशन मिलते हैं, रियर में मोनोशॉक एब्जॉर्बर रहने वाले हैं। और रियल लाइफ में अगर मैं दोनों की ही बात करूँ तो मुझको लगता है कि टीवीएस की जो सस्पेंशन है वो थोड़े से आप लोगों को ज़्यादा सॉफ्टर साइड फील होंगे। और वहीं अगर आप लोग देखते हो एन एस के अंदर तो थोड़ा सा मे बी अभी मैं कह नहीं सकता यूएसडी वाले के बारे में, बट मुझे को लगता है कि यूएसडी और ज़्यादा बेटर रहने वाले हैं जो आप लोग नॉर्मल पहले टेलीस्कोपिक आया करते थे। नेक्स्ट चीज़ के बारे में बात करते हैं ब्रेकिंग। यहाँ पर देखो TVS Apache जो है उसकी ब्रेकिंग मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। फ्रंट में आपको पेटल डिस्क ब्रेक्स मिलते हैं और मतलब क्या ही अमेजिंग ब्रेकिंग है। बट यहाँ पर अगर मैं एन एस टू हंड्रेड के बारे में बात करूँ तो यहाँ पर आपको थ्री हंड्रेड एम एम की डिस्क प्लेट देखने को मिलती है और टू थर्टी एम एम की रियर में देखने को मिलती है, जहाँ पर अपाचे की काफ़ी हद तक छोटी पड़ जाती है। दो सौ सत्तर की फ्रंट में मिलती है और दो सौ एम एम की आपको रियर में मिल जाती है। तो यहाँ पर ब्रेकिंग वाइज अगर आप देखोगे तो आपको एन एस की ब्रेकिंग ज़्यादा अच्छी लगेगी और अब तो सोने पे सुहागा डुअल चैनल एबीएस भी आ गया तो भाई वहीं कहीं ना कहीं ज़्यादा बेटर रहने वाली है। नेक्स्ट चीज़ के बारे में बात करते हैं टायर साइज़। अब दोनों ही बाइक्स के अंदर टायर साइज़ ऑलमोस्ट सिमिलर है, बट यहाँ पर अगर आप लोग अपाचे देखोगे तो वहाँ पर आपको 90 बाई 90 सेवेंटी इंचेस के टायर मिलते हैं और एनएस के अंदर देखोगे तो आप लोगों को 100 बाई 80 सेवेंटी इंचेस के टायर मिलते हैं और रियर के जो दोनों ही टायर्स हैं वो आप लोगों को सिमिलर मिलते हैं, बट अपाचे के अंदर आपको रेडियल टायर देखने को मिलते हैं। एनएस की तरफ जाओगे तो आपको रेडियल टायर नहीं मिलेगा, बट आगे वाला टायर जो है वो बड़ा मिलेगा। अगर आप टीवीएस की तरफ जाओगे तो यहाँ पर आप लोगों को आगे वाला टायर छोटा मिलेगा, बट रियर वाला रेडियल देखने को मिलेगा। तो मेरे हिसाब से तो भाई अगर आप लोग ज़्यादा लीन वीन करना चाहते हैं तो आप एनएस की तरफ जा सकते हैं। दोनों ही बाइक्स के अगर मैं टायर साइज में बोलूँ तो आप लोगों को कुछ खास डिफरेंस नहीं लगेगा। दोनों टायर जो है वो आप लोगों को अच्छी ग्रिप जो है वो प्रोवाइड कर देते हैं। तो टायर के मामले में आप लोग देख लीजिएगा। नेक्स्ट चीज़ के बारे में यहाँ पर बात करें, अगर मैं वेट के बारे में बात करूँ तो जो TVS Apache है वो आप लोगों को वन सिक्सटी फोर के जी की पड़ने वाली है और वहीं अगर आप लोग एनएस देखोगे तो वो वन फिफ्टी टू के जी के आसपास में पड़ेगी। तो लगभग आठ किलो का डिफरेंस रहेगा। और अगर आप लोग रियल लाइफ में देखोगे तो आप लोगों को इतना ज़्यादा डिफरेंस पता नहीं लगेगा। हाँ दस बीस पंद्रह किलो का वेट होता तो कहीं ना कहीं वो लगता, बट यहाँ पर आप लोगों को मतलब सात आठ किलो का वेट है तो एज सच आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं होने वाली। इवन अगर आप लोगों को दोनों ही बाइक से लॉन्ग टूर भी करना है ना तो आप डेफिनेटली जो है वो कर सकते हो, आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं होने वाली।
अब यहाँ पर मेन क्वेश्चन निकल करके आता है कि भाई ले कौन सी बाइक, और ये भाई मेरे भी दिमाग में है कि भाई अगर इतना ही प्राइस का डिफरेंस है तो लेनी कौन सी चाहिए। तो देखो भाई मैं सबसे पहले बता दूँ, जैसा मैंने आपको प्राइस बताया कि यहाँ पर एन एस जो है वो आप लोगों को एक हज़ार रुपये सस्ती पड़ेगी। तो ये प्राइस जो मैंने बताया था वो मैंने आप लोगों को स्पेशल एडिशन का बताया था। अगर आप इसके लोअर स्पेक्स में जाओगे अपाचे के तो वो आप लोगों को और ज़्यादा सस्ती पड़ेगी। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ डुअल डिस्क ब्रेक वाले वेरियंट की, तो वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ आपको one lakh fifty three thousand rupees देने पड़ेंगे। तो यहाँ पर लगभग चार हज़ार रुपये का डिफरेंस आ जाता है। तो ये जो चीज़ आप लोगों के ऊपर डिपेंड करती है कि भाई प्राइस आप लोग देख लो आपको कौन सा वेरिएंट चाहिए कौन सा नहीं। बट हाँ मैं आप लोगों को बाकी चीज़ें बताता हूँ। देखो सबसे पहली चीज़, अगर आप लोगों को फीचर्स बहुत सारे चाहिए कि नहीं भाई मेरी बाइक में ऐसे होना कि मतलब फीचर्स अनगिनत हो, लाइक आप लोगों को मोड्स मिल जाए, रेन मोड मिल जाए, अर्बन मोड मिल जाए, और डेफिनेटली ये चीज़ें वर्क करती हैं। स्पेशली टी वी एस की मैं बात कर रहा हूँ। अगर आप लोग उस बाइक को अर्बन मोड में लगाओगे तो आपको फील होगा कि हाँ पावर थोड़ी सी कम हो गई। स्पोर्ट्स मोड में लगाओगे तो आप लोगों को जो आर पी एम रेंज है वो ज़्यादा जाएगी, बाइक जो है वो ज़्यादा भगेगी, माइलेज थोड़ा सा कम देगी। तो ये चीज़ आप लोग याद रखना। उसी के साथ साथ आप लोगों को ब्लूटूथ कनेक्टिविटी फीचर भी मिल जाता है, एल ई डी लाइट्स देखने को मिलती हैं, एडजस्टेबल लीवर्स आप लोगों को मिल जाते हैं, और जब मेरा फेवरेट जैसा मैंने आपको बताया जी टी टी मोड, मतलब जहां आप लोग जाम में फंसे हो कुछ नहीं करना, फर्स्ट गियर लगाया सेकंड गियर लगाया, सिर्फ आपको क्लच छोड़ देना, बाइक जो है वो अपने आप चलेगी, मतलब थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे चलेगी, ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा लंबा क्रूज कंट्रोल वाला काम करेगी। तो वो चीज़ कहीं ना कहीं मुझे TVS Apache की बेस्ट लगती है। बट वहीं अगर मैं आऊँ एन एस वन सिक्सटी उन लोगों के लिए ज़्यादा बढ़िया है जो थोड़ा सा मतलब स्पोर्टियर टाइप की बाइक को पसंद करते हैं ना, मतलब जैसे एक्सीलेटर तो भागे, मतलब भागना हो या फिर आपको जो एग्रेसिव पोजीशन है थोड़ा सा एग्रेसिव रहे, मतलब बहुत ज़्यादा एग्रेसिव नहीं रहेगा, बट हाँ आप लोगों को फील होगा कि हाँ भाई मैं स्पोर्ट्स बाइक पे बैठ करके जो है वो चल रहा हूँ। तो वो चीज़ जो है वो आप लोगों को एन एस के ही अंदर फील होने वाली है। पर्सनली मैं बताऊँ तो एन एस वन सिक्सटी के जो लुक्स हैं वो मुझे ज़्यादा पसंद लगते हैं। अब बट यहाँ पर एक चीज़ मैं आप लोगों को बता दूँ, एन एस जो है भाई वन सिक्सटी उसके अंदर आपको फीचर्स कुछ खास नहीं देखने को मिलेंगे। सेमी डिजिटल कंसोल आप लोगों को देखने को मिलने वाला है, वही पुराना लुक, वहाँ पे कुछ भी चेंजेस नहीं किए गए। आप लोगों को हेलोजन लाइट देखने को मिलेगी। तो अगर आप लोगों को फीचर से मतलब नहीं है, आपको थोड़ा सा पावर से मतलब है कि नहीं मैं थोड़ा एग्रेसिव टाइप का बैठूँ और जैसे ही मैं थोड़ा सा परफॉर्मेंस निकालूँ तो बाइक जो है वो भागे, तो वो चीज़ें जो है कहीं ना कहीं आपको एन एस के अंदर देखने को मिलेगी। बाकी अगर मैं छोटी मोटी चीज़ों के बारे में बात करूँ लाइक वाइब्रेशंस, तो देखो भाई दोनों ही बाइक्स में वाइब्रेशंस हैं। डेफिनेटली जब आप लॉन्ग टर्म में यूज़ करने लगोगे बहुत ज़्यादा नहीं पता लगती, बट हाँ जो बंदा रेगुलर चलाता है उसको ऐसा लगेगा कि हाँ ये तो रोज़ ही चलाता हूँ, कहाँ है वाइब्रेशन। बट जब आप किसी बाइक से शिफ्ट होगे ना तो आप लोगों को डेफिनेटली फ़र्क पता चलेगा। लाइक मान लो आप N S one sixty regular चलाते हो तो आप लोगों को वहाँ पर लगेगा कि यार कुछ भी तो वाइब्रेशन नहीं है, बट वही अगर मैं आपके हाथ में हैफ्जी दे दूँ ना तो आप कहोगे कि हाँ यार वाइब्रेशंस हैं। तो वो चीज़ें जो है कहीं ना कहीं आप लोग देख लीजिएगा। बाकी मेरी तरफ से तो यही है, अगर आपको फीचर्स ज़्यादा चाहिए, आपको थोड़ी कंफर्टेबल सीट ज़्यादा चाहिए, आप लोगों को कंफर्टेबल राइडिंग पोजीशन चाहिए, तो आप लोग TVS Apache की 160 की तरफ जा सकते हो। बट आप लोगों को थोड़ा स्पोर्टियर वाला फील चाहिए, आप लोगों को पावर थोड़ी सी स्पोर्टियर वाली चाहिए और आपको फीचर्स उतना मैटर नहीं करता, तो आप लोग डेफिनेटली जो है एन एस वन सिक्सटी की तरफ जा सकते हो। तो यही था आज का वीडियो। I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं किसी और नेक्स्ट वीडियो में।